हेलो दोस्तों, मैं Poonam Sha Ummeed Law Classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। बेलेबल और नॉन बेलेबल में जो डिफरेंस है, जमानती और गैर जमानती अपराध में जो अंतर है वो हमने कर लिया है, क्योंकि अंतर ही है सबसे बड़ा मंत्र। और आज जो हम करने जा रहे हैं वो हम करेंगे Cognizable और Non Cognizable में जो डिफरेंस है, संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध में क्या अंतर होता है वो आज हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों, जब भी ये आपके सामने क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आपको वो टर्म डिफाइन करना होता है कि Cognizable offence क्या होता है, संज्ञेय अपराध क्या होता है और असंज्ञेय अपराध क्या होता है। तो लॉ फाउंडेशन बैच हम लेके चल रहे हैं, जितने भी जुडिशरी एस्पिरेंट्स है, क्लैट एस्पिरेंट्स है, एलएलबी स्टूडेंट्स हैं और अदर एस्पिरेंट्स हैं, उन सभी के लिए ये बैच चलाया जा रहा है। तो धीरे धीरे बूंद बूंद करके हमें घड़ा भरना है और अच्छे से मजबूती से हमें तैयारी करनी है। तो आज हम पढ़ेंगे Cognizable offence versus Non Cognizable offence, संज्ञेय अपराध और असंज्ञेय अपराध। संज्ञेय और ये है आपका असंज्ञेय, असंज्ञेय अपराध। तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, संज्ञेय और असंज्ञेय में अंतर क्या होता है। तो जिन्होंने भी ये नंबर सेव नहीं किया वो नंबर आप सेव कर लीजिए, nine two six nine one double zero triple two. आपको कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, आप इस नंबर पे भेज सकते हैं, वो मैं आपको पैनल पे सॉल्व करा दूंगी, आपको मतलब पूरा आंसर आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ में Ummeed Law Classes को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको जो भी मैं पढ़ा रही हूँ उसकी पैनल फाइल आपको वहीं पे मिल जाएगी, ताकि आप घर पे भी बैठ के बहुत आराम से पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ में अब हम बढ़ते हैं Cognizable और Non Cognizable में डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले Cognizable offence, संज्ञेय अपराध क्या होता है। तो Cognizable offence आपका दिया हुआ है under section two C of CrPC. Two C of CrPC में आपको दिया हुआ है, किसकी डेफिनेशन दी हुई है आपको, Cognizable offence की। तो cognizable offence means an offence for which and a cognizable case means a case means a case in which a police officer may कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, यानी कि उसका डिस्क्रिशनरी पावर है in accordance with the first schedule of CrPC और under any other law for the time being in force. क्या कर सकता है, अरेस्ट विदाउट वारंट। तो मेनली जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है कि police officer may arrest without warrant. तो संज्ञेय मामला कैसा मामला है, तो संज्ञेय मामले से ऐसा अपराध अभिप्रेत है, संज्ञेय अपराध से ऐसा अपराध अभिप्रेत है जिसके लिए, और संज्ञेय मामले से ऐसा मामला।
से अभिप्रेत है जिसमें पुलिस अधिकारी क्या कर सकता है, पुलिस अधिकारी प्रथम अनुसूची के या फिर तत्समय प्रवृत्त किसी भी अन्य विधि के अनुसार वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकता है। यहाँ पर भी क्या है, सकता है, डिस्क्रिशनरी पावर आती है। बात ये आती है कि Cognizable केस क्या होता है, संज्ञेय मामला क्या होता है, तो ये आपको दिया हुआ है crpc के सेक्शन 155 की धारा 4 पे। तो ये जो आपको Cognizable केस आपको दिया हुआ है तो 155 की धारा 4 में आपको दिया हुआ है कि Cognizable केस संज्ञेय मामला क्या होता है। तो 155 का सब सेक्शन 4 में आपको ये दिया हुआ है कि संज्ञेय मामला क्या होता है। तो संज्ञेय मामला क्या होता है कि जब अपराध एक से ज़्यादा हो जाते हैं और उनमें से एक अपराध भी क्या है, संज्ञेय है, एक ऑफेंस भी क्या है, Cognizable है, तो वो पूरा मामला क्या हो जाता है, Cognizable केस हो जाता है, संज्ञेय मामला हो जाता है। क्लियर समझ में आ गया? तो टू सी के अंदर ये दिया हुआ है। नेक्स्ट क्या है, Non Cognizable offence, असंज्ञेय अपराध, जो आपको कहाँ दिया हुआ है, टू एल में डिफाइन है, जिसकी परिभाषा। तो Non Cognizable offence means an offence for which and non cognizable case means a case in which the police officer has no authority, police officer को कोई भी अथॉरिटी नहीं है बिना वारंट के अरेस्ट करने की, कोई भी अथॉरिटी नहीं है जब मामला कैसा हो, ऑफेंस कैसा हो, Non Cognizable offence हो। असंज्ञेय अपराध से ऐसा अपराध अभिप्रेत है जिसके लिए, और असंज्ञेय मामला से ऐसा मामला अभिप्रेत है जिसमें पुलिस अधिकारी को वारंट के बिना गिरफ्तार करने का कोई प्राधिकार नहीं है। He has no authority to arrest without warrant. तो ये होता है आपका Non Cognizable offence की ये परिभाषा है। कहाँ दी हुई है, टू एल ऑफ crpc में आपको दी हुई है। ओके, अब देखिए इसमें यहाँ पर Cognizable offence, इसका सेक्शन है टू सी आपको दिया हुआ है, सेक्शन टू सी आपको सेक्शन दिया हुआ है Cognizable, और Non Cognizable का कहाँ पे है, टू एल में है, ये मैंने आपको बता दिया। तो सबसे पहले तो डिफरेंस आप किसका कर दो, परिभाषा का, ये हम पढ़ चुके हैं। इसमें पुलिस अधिकारी क्या कर सकता है, जो पुलिस अधिकारी है वो प्रथम अनुसूची या तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि के अनुसार वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकता है। तो पुलिस ऑफिसर में अरेस्ट विदाउट वारंट। और यहाँ पर आपका दूसरा क्या है, दूसरा देखिए तो पुलिस को कोई भी अथॉरिटी नहीं होती है बिना वारंट के गिरफ्तार करने के लिए। क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? तो ये होता है Cognizable और Non Cognizable. तो पहला तो डिफरेंस आप डेफिनेशन का करेंगे। दूसरा डिफरेंस क्या है, दूसरा डिफरेंस है आपका information is given to police officer, officer in charge of the police station in cognizable offence. जब भी कोई Cognizable offence कर दिया जाता है तो उसका जो इंफॉर्मेशन है उसकी सूचना किसको दी जाती है, पुलिस अधिकारी को दी जाती है अंडर सेक्शन 154 के अनुसार। ठीक है, तो संज्ञेय मामले के मामले में पुलिस के थाने के भार साधक अधिकारी को सूचना दी जाती है, जबकि Non Cognizable में क्या होता है, कंप्लेंट फाइल होती है मजिस्ट्रेट को, चाहे वो ऑरली हो चाहे वो रिटर्न में हो, चाहे वो मौखिक रूप से हो चाहे वो लिखित रूप से हो, वो Non Cognizable में आती है। असंज्ञेय मामलों में मौखिक या लिखित रूप से जो परिवाद है वो किसे किया जाता है, मजिस्ट्रेट को किया जाता है। यहाँ पे पुलिस अधिकारी को, भार साधक पुलिस स्टेशन के बाहर साधक अधिकारी को, और यहाँ पर मजिस्ट्रेट को। तीसरा क्या है, Cognizable offence में क्या होता है कि police can start investigation without an order of the magistrate. Police जो है वो अन्वेषण, अनुसंधान स्टार्ट कर सकती है, प्रारंभ कर सकती है बिना किसी ऑर्डर के। किसके ऑर्डर के? मजिस्ट्रेट के, बिना किसी आदेश के वो अन्वेषण स्टार्ट कर सकती है पुलिस। तो बिना किसी आदेश के, किसका आदेश नहीं मिला? मजिस्ट्रेट। तो एक सौ छप्पन वन में आपको ये दिया हुआ है कि वो कर सकती है। और पुलिस कैन नॉट स्टार्ट, इसमें अन्वेषण स्टार्ट नहीं कर सकती जब तक कि मजिस्ट्रेट का ऑर्डर उसे नहीं मिल जाए। ठीक है, ये इसका प्रोविज़न आपको 155 के दो में मिलेंगे कि अगर मजिस्ट्रेट ने कहा है इसका अन्वेषण होना चाहिए तो अन्वेषण कराएँगे, अन्यथा नहीं कराएँगे। पुलिस खुद की मनमर्जी से कोई भी केस है जो Non Cognizable है उसका मामला वो क्या नहीं कर सकती, उस मामले का अन्वेषण वो नहीं कर सकती। समझ में आ गया होगा आपको। Cognizable offence की जब हम बात करते हैं तो 154 में बात करते हैं और उसका इन्वेस्टिगेशन चालू होता है 156 का वन सबसेक्शन आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कोई भी ऑर्डर की ज़रूरत इसमें नहीं होती, जबकि Non Cognizable केस में ऐसा नहीं होता है। फोर्थ है आपका Cognizable और Non Cognizable डिफरेंस। देखो फोर्थ नंबर का क्या है कि जो Cognizable offence जो होता है।
वो हमेशा किसके लिए होता है? Considered against the society as a whole. यानी कि जो Cognizable मामले होते हैं, जैसे किसी ने मर्डर कर दिया तो वो कौन सा केस है? Cognizable केस है। और Cognizable जो केस होता है वो पूरे समाज को प्रभावित करता है। आज मर्डर कर दिया, अगर उसकी सूचना आप नहीं दोगे तो उसके खिलाफ भी आईपीसी में क्या है, उसका प्रोविज़न दिया हुआ है कि आपको उसकी सूचना दर्ज करवानी ही पड़ेगी। तो ये क्या है, पूरी सोसाइटी को प्रभावित करता है, जबकि Non Cognizable केवल और केवल एक पीड़ित व्यक्ति को प्रभावित करता है। तो ये तो Cognizable पूरे समाज को, इसलिए इसकी सूचना आप पुलिस अधिकारी को देकर के अन्वेषण करा सकते हैं। यहाँ पर मजिस्ट्रेट को परिवाद किया जाता है। नेक्स्ट है Cognizable offence में जो Cognizable केस होता है तो वो किसके द्वारा लड़ा जाता है, कौन लड़ेगी उसको? सरकार मुकदमा लड़ेगी। तो प्रोसिक्यूटेड बाय द गवर्नमेंट, यानी कि जो मुकदमा है Cognizable केस का वो कौन करेगा? आपकी गवर्नमेंट की तरफ से लड़ा जाएगा। और यहाँ पर Non Cognizable केस पीड़ित व्यक्ति करेगा, जो एग्रीव्ड पर्सन है, जो पीड़ित व्यक्ति है वो उसे केस फाइल करेगा। तो ये Non Cognizable offence में होता है। ठीक है, सरकार लड़ेगी मतलब सरकार की तरफ से जो एपीपी जो होता है वो लड़ता है ना, तो वो सरकार का वकील ही तो होता है। तो फिफ्थ आपका Cognizable offence हो गया। सिक्स्थ में देखिए, अब ये कुछ एग्जांपल्स है समझाने के लिए कि Cognizable offence क्या होते हैं और Non Cognizable offence क्या होते हैं। अब ध्यान से इसको समझिए क्या है। पहला है मर्डर, हत्या का अगर कोई मामला है तो 302 आईपीसी है, तो वो कौन सा है? Cognizable केस है। इसको आप आईपीसी जो आपकी crpc है उसका फर्स्ट शेड्यूल आप खोलेंगे तो ये कॉलम नंबर किसमें दिया हुआ है, Cognizable और Non Cognizable, बताइए मुझे। कॉलम नंबर 4 में आपको ये बताया हुआ है। फर्स्ट शेड्यूल जो है आपका, ये भी आप लिख लीजिए कि ये जो Cognizable और Non Cognizable offence की जब हम बात करते हैं तो ये आपको कहाँ बताया गया है, तो जो आपका फर्स्ट शेड्यूल है, फर्स्ट शेड्यूल है उसके कॉलम नंबर 4 में आपको बताया हुआ है कि कौन सा ऑफेंस Cognizable है और कौन सा ऑफेंस Non Cognizable है। जब आप crpc की शेड्यूल नंबर फर्स्ट खोलेंगे प्रथम अनुसूची में, कॉलम नंबर 4 ये बताता है कि ये ऑफेंस Cognizable है या Non Cognizable है। डाउरी डेथ को आप देखोगे, जो आपकी दहेज मृत्यु होती है तो वो क्या हो जाएगी आपकी 304 बी आईपीसी है, तो वो भी क्या होता है, Cognizable offence ही होता है। और वॉयरिज्म जिसको दृश्यकारिता आप बोलते हैं, क्या बोलते हैं, दृश्यकारिता 354 सी में आपको दिया हुआ है, ये भी क्या है आपका आईपीसी का जो तीन सौ चौवन सी है और तीन सौ चौवन जो धारा है वो क्या है आपकी Cognizable में आती है। तो ये ऑफेंसेस के कुछ एग्जाम्पल है ताकि आप बहुत अच्छे से समझ सके। Non Cognizable में कि अगर आपने क्या कर दिया, मिसचीफ अगर आपने कर दिया, जो चार सौ छब्बीस में आपको दी हुआ है कि मिसचीफ, रिश्ती अगर आपने कर दी तो रिश्ती में, रिश्ती कौन सा होता है आपका, Non Cognizable offence होता है, मजिस्ट्रेट को परिवाद करना पड़ता है। फॉर्जरी आपने कर दी, फॉर्जरी अगर आपने कर दी तो वो कहाँ दिया हुआ है, 465 आईपीसी में आपको दिया हुआ है। छल आपने कर दिया तो वो किस में दिया हुआ है, 417 को दिया हुआ है। तो इधर वाले अपराध तो समाज को प्रभावित कर रहा है, इसमें केवल एक इंडिविजुअल, एक व्यक्ति जो पीड़ित व्यक्ति उसी को प्रभावित कर रहा है। भाई आपसे किसी ने छल किया, आपसे किसी ने छल किया तो प्रभावित कौन हुआ, आप, पूरा समाज तो नहीं। लेकिन कोई किसी को मार रहा है, कोई किसी की दहेज मृत्यु हत्या कर रहा है, कोई एसिड फेंक रहा है, तो ये सारे कौन से होते हैं, Cognizable केसेस होते हैं, Cognizable ऑफेंसेस कहलाए जाते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल भी अगर आप डिफरेंसेस में लिख देते हो तो इसका मार्क्स आपको पूरा से में से पूरा मिलेगा। इनको आप कॉपी में एक बार राइट डाउन जरूर कर लीजिए कि मैम ये सारे हमने राइट डाउन कर लिए हैं, ताकि आपको भी प्रॉब्लम ना हो। तो नेक्स्ट देखिए हम नेक्स्ट कौन सी है, तो Cognizable Non Cognizable संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध में आपको समझ में आया कहाँ दिया हुआ है, फर्स्ट शेड्यूल के कॉलम नंबर फोर में दिया हुआ है। Cognizable को टू सी में बताया गया है, Non Cognizable टू एल में बताया गया है। Cognizable अंडर सेक्शन 154 डील करता है और Non Cognizable under section 155 डील करता है। और संज्ञेय अगर मामले की बात करें, Cognizable केस की बात करें, तो 155 का सब सेक्शन नंबर फोर आप जाके देखोगे तो वहाँ आपको पता चलेगा Cognizable केस क्या होता है। तो इनको पूरी डिटेल से लिंक करके आप जोड़ करके पढ़ोगे तो आपको ये और भी अच्छे से समझ में आएगा। अब नेक्स्ट जो डिफरेंस मैं लाने वाली हूँ वो होगा आपका इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी में, तो इसके लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाइए। नेक्स्ट क्लास में हम मिलते हैं इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी के डिफरेंसेस के साथ में। तब तक के लिए आप लोग बने रहिए। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। और अगर आपने Ummeed Law Classes का टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन आप ज़रूर कर लीजिए और ये नंबर भी आप सेव कर लीजिए ताकि कोई भी क्वेश्चन है, उसकी क्वेरी है, वो आप हमें भेज सकते हैं। तो आपकी पूरी जो भी उम्मीद आप जो रख रहे हो हमसे कि मैम ये क्वेश्चन हमें नहीं आ रहा, तो पूरा डिटेल से हम आपको बताएंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी के ट्रायल के डिफरेंसेस के साथ में। Thank you so much.